हेलो एवरीवन, दोस्तों बहुत सारे लोगों का सपना होता है आकाश की ऊंचाइयों को छूना। उनका सपना होता है आकाश में उड़ने का। अगर आप भी उनमें से एक हैं और आपके अंदर पैशन है airforce के लिए, तो अब आपका वो सपना पूरा होने वाला है, क्योंकि airforce ने अपना नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। अगर आप एज एन flying officer, अगर आप एक ऑफिसर के तौर पर airforce को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप लोगों के पास एक बेहतरीन अवसर है इस मौके का फ़ायदा उठाने का। Airforce ने हाल ही में अपने फॉर्म जारी कर दिए हैं, जिसको आप 15 जून से 14 जुलाई के अंदर भर सकते हैं। तो 15 जून से 14 जुलाई तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। आपको इसके लिए जाना होगा F cat dot C D A C dot in पर और अपने फॉर्म के लिए अप्लाई करना होगा। ये आपका एग्ज़ाम दो स्टेज के अंदर होता है। पहले रिटन एग्ज़ाम होगा और उसके बाद आप लोगों का एसएसबी होगा। एसएसबी के लिए आपको कॉल किया जाता है। अब कौन-कौन लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और किस एज तक के जो कैंडिडेट्स हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, उसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी दे देता हूं। सबसे पहले AFCAT है क्या, इसके बारे में जानो। जब आप airforce का फॉर्म भरने वाले हो, कम से कम आपको ये तो पता होना चाहिए AFCAT का फुल फॉर्म क्या है। AFCAT का फुल फॉर्म है airforce common admission test. Airforce common admission test बहुत ही नॉर्मल सा रिटर्न होता है, ठीक है, जिसके अंदर रीजनिंग, आप लोगों का मैथ्स, इंग्लिश, जीके और मतलब साइंस वगैरह सब कुछ आता है। लेकिन अब सवाल उठता है कि कौन-कौन स्टूडेंट्स और कौन-कौन से कैंडिडेट्स इस फॉर्म को भर सकते हैं। देखो, एक तो वे कैंडिडेट्स जो flying officer बनना चाहते हैं, उनके लिए इन्होंने एज ग्रुप दिया है 20 से 24 साल तक के वे ऑफिसर जो as a flying officer join करना चाहते हैं, जिन्होंने बैचलर डिग्री कर रखी है, जिनकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है और फिजिक्स और मैथ्स उन्होंने ट्वेल्थ लेवल, जो फिजिक्स और मैथ्स जो है उन्होंने ट्वेल्थ लेवल पे पढ़ा हो, ग्रेजुएशन कंप्लीट हो, ट्वेल्थ लेवल पे फिजिक्स मैथ्स पढ़ा हो, वो सारे इस एग्जाम के लिए क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा है इसमें ग्राउंड ड्यूटी। ग्राउंड ड्यूटी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं और इसके लिए इन्होंने एज दिया है 20 से लेकर 26 साल। 20 से लेकर 26 साल के बीच में अगर आप हैं तो आप ग्राउंड ड्यूटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपके ट्वेल्थ में 60% मार्क्स होने चाहिए मैथ्स और फिजिक्स में। तो मैथ्स और फिजिक्स के मिला के आपके 60% बनने चाहिए, तब आप जो है ग्राउंड ड्यूटी के लिए अवेलेबल हैं, तो आप ग्राउंड ड्यूटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर एनसीसी की स्पेशल एंट्री भी है flying officer के तौर पर, उसमें भी आपका एज 20 से 24 साल मांगा गया है। और सीधा अगर आपके पास जो है सी सर्टिफिकेट है तो आपको रिटर्न भी एग्जाम भी देने की जरूरत नहीं है, सीधा आप एसएसबी के लिए जो है जाएंगे। दूसरा है मेट्रोलॉजिकल एंट्री, इसमें आप लोगों का जो है एज 20 से 26 साल तक के लिए मांगा गया है। तो दोस्तों अगर आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो 15 जून से 14 जुलाई के बीच में इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पहले आप लोगों का रिटर्न होगा और रिटर्न के बाद आप लोगों को जो है airforce एसएसबी के लिए कॉल करेगा। मैं एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं, जो पहली बार एसएसबी देने जाएंगे उन्हें एसी थ्री टायर का टिकट मुफ्त में मिलेगा Airforce की तरफ से। जो ट्रैवल करके जहां भी आपका जो है एसएसबी होगा आपको वहां पर बुलाया जाएगा। अगर कोई डिटेल, कोई भी डाउट आपके मन में हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो अपना तैयार करिए, बहुत ही अच्छा पेपर है। रिटन एग्जाम थोड़ा ईजी है, आप आराम से क्रैक कर जाएंगे, लेकिन मेन चीज़ है एसएसबी। एसएसबी के लिए आपको अपनी इंग्लिश पर बहुत अच्छी कमांड करनी होगी और इंग्लिश आपको बहुत अच्छे तरीके से बोलनी आनी चाहिए, तभी आप एसएसबी में को फेस कर पाएंगे। Thank you. वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और कोई भी डाउट अगर आप पूछना चाहते हैं तो मुझे आ, मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है All India Students Community के नाम से, वहाँ पर आप मुझे फॉलो कर लीजिएगा और मैसेज छोड़ दीजिएगा, आपको उसका रिप्लाई जरूर मिलेगा। थैंक यू। जय हिंद, जय Bharat, take care, love you all, please like share. जय हिंद, जय भारत।